तो आज मैं बनाने जा रही हूँ रमज़ान स्पेशल एक नई रेसिपी जिसको मैंने बनाया है आलू और कच्चे केले से, और ये रेसिपी बहुत ही आप लोग को पसंद आने वाली है। तो इसको मैंने नाम दिया है Kurkure. तो hello everyone, welcome back to my channel Soni Swadeshi kitchen and blog. तो होप आप लोग अच्छी होंगे। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार आलू और तीन केला ले लिया है। तो चलिए इसको हम छील लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको छील लिया है। तो चलिए इसको हम ग्रेट कर लेते हैं। तो चलिए इसको हम ग्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको ग्रेट कर लिया है आलू को। तो चलिए इसको हम पानी में धो लेते हैं और इसको पानी में छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। तो सबसे पहले इसको हम धो लेते हैं पानी में। तो पानी से इसको अच्छे से धोकर निचोड़ के निकाल लेंगे। तो इसको मैंने दो बार पानी में धो लिया है और अब इसमें पानी डालकर इसको छोड़ देते हैं जब तक मैं केले को ग्रेट कर लेती हूँ।
तो यहाँ पर मैं
केला को भी ग्रेट कर लेती हूँ। तो देखिए केला भी अच्छे से ग्रेट हो चुका है। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इधर मैंने जो पानी में आलू को छोड़ रखा था उसको अच्छे से निचोड़ के निकाल लेना है। तो अच्छे से पानी निचोड़ के इसको निकाल लेंगे। और इसको मैंने पहले से अच्छे से धो दिया था दो बार पानी से, तो अब धोने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ये अच्छे से धुल चुका है। तो चलिए इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और केला को भी इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे पाँच हरा मिर्च बारीक कटा हुआ और एक इंच अदरक बारीक कटा हुआ और एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच रेड चिली पाउडर और एक छोटी चम्मच अजवाइन जिसको मैंने क्रश करके लिया है और थोड़ा सा धनिया पत्ता और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे। और इसमें चार बड़े चम्मच से बेसन ऐड करेंगे। तो अभी मैं चार चम्मच ले रही हूँ, मुझे कम लगेगा तो और मैं बेसन ऐड कर दूँगी। तो चलिए इसको अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बड़े चम्मच और बेसन ऐड कर रही हूँ, तो इसको भी अच्छे से मिला लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर पाँच बड़े चम्मच से बेसन लिया है।
तो अच्छे से इसको मैंने मिला लिया है। तो चलिए अब फ्राई करने की प्रोसेस में, तो यहाँ पर मैंने तेल को पहले से गर्म कर लिया था। तो इसमें थोड़ा सा पकौड़ा का बैटर डाल के चेक करेंगे कि तेल गर्म है कि नहीं। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो मैं यहाँ पर फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल यूज कर रही हूँ। तो रिफाइंड ऑयल ही यूज करें फ्राई करने के लिए। तो इसको कुछ इस तरह से डालेंगे पकौड़ों को, और ये बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरह से बनाने से। तो चलिए इसको पलट लेते हैं। और गैस का फ्लेम मैंने तेज़ रखा है। तो ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। और ये छोटे छोटे हैं तो गैस का फ्लेम मैंने हाई ही कर रखा है, इससे जल्दी हो जाता है। आ, क्या होता है जब हम गोल शेप का पकौड़ा बनाते हैं तो उसको क्या होता है अंदर तक पकाने के लिए गैस का फ्लेम लो करना पड़ता है, लेकिन इसमें आपको हाई फ्लेम पर इसको आप पका सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरा बैच ही बनाकर रेडी कर लिया है। तो इसको भी चलिए निकाल लेते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरह से आप बना के खाइएगा तो। तो ऐसे तो हम लोग पकौड़ा खाते ही हैं बनाकर, लेकिन कभी इस तरह से ट्राई करके देखें, बहुत ही टेस्टी लगती है। मतलब एक अलग ही टेस्ट आता है इसका। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पोहा ले लिया है, इसको भी फ्राई कर लेती हूँ। आप चाहो तो इसको ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन पोहा के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही और टेस्टी लगता है खाने में। और आप इसे इवनिंग के टाइम बनाकर खा सकते हैं चाय के साथ, या फिर ऐसे ही बनाकर खाइए। और इधर मैंने थोड़ा सा हरा मिर्च ले लिया है, इसको भी फ्राई कर लेती हूँ। ऐसे हरा मिर्च फ्राई करके खाने से और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है पकौड़े के साथ। तो यहाँ पर देखिए सारा पकौड़े बनाकर मैंने रेडी कर लिया है। तो ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी बनी है और बहुत ही Kurkure बने हैं। और अगर आपको ज़्यादा कुरकुरा पसंद नहीं है तो तलने के टाइम आप तो इसको थोड़ा कम तलें। और इधर मैंने पोहा जो लिया था फ्राई करके उसको पकौड़ों में मिला देंगे। इस तरह से खाने से बहुत ही टेस्टी लगती है। और पोहा को और चटपटा बनाने के लिए आप इसमें चाट मसाला, मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल के इसको और भी टेस्टी बना सकते हैं। लेकिन मेरे घर में बच्चे भी खाएंगे इसलिए मैंने नहीं डाला है। और पकौड़ा में भी मिर्ची है। तो आज की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आप लोग भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और रमज़ान चल रहे हैं तो रमज़ान में भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। तो आज की रेसिपी आप लोग को पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.